याता यात पुलिस ने वाहन चालोकों से वसूला जुर्माना दी समझाईस मकडाई समचार हर्दा बिना मास्क वाहन चलाने वाले 12 लोगों पर की चालानी कारवाही कुल 8200 रुपे का समन सुल्क वसूला बाजार में नो पार्किंग में आव्यवस्थित रूप से खड़े बाहनों के वील लाग किये आज गुरुवार को पुलिस अधिक्षक हर्दा मनीश कुमार अगरवाल ब अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक हर्दा गजेंदर सिंग बर्धमान के निर्देशा नुशार सूबेदार वर्षा गोर द्वारा 22 दो पहिया चार पहिया अन्य वाहनों पर चालानी कारवाही करते हुए 7,000 रुपे का समन सुल्क वसू लगया जिन में बिना हेलमेट, तीन सवारी, बिना सीट बेल्ट, बिना नंबर प्लेट एवं माल वाहनों में बाहन की बॉड़ी से उचा माल भरे हुए वन बे में वाहन चलाने, प्रेसर हॉन बाले वाहनों पर चालानी कारवाही की गई साथ ही बिना मास्क यात्रा करने वाले 12 लोगों पर चालान करते हुए 1200 रुपे समन सुल्क वसूल किया गया सहर में यातायाद व्यवस्ता एवं पार्किंग व्यवस्ता सुचारू रखने है तू लगतार सहर में ब्रहमन किया गया एबं बाजार में नो पार्किंग में आवे वस्तित रूप से खड़े होने के कारण जाम का कारण बनने वाले वाहनों को बार बार अनौंस्मेंट के बाद भी ना हटाए जाने पर उनके वी लॉक किये गए कारवाही में ASI, सौवरन सिंग पटेल, प्रधान आरक्षक, महेश सर्मा, वसंत चोधरी, आरक्षक, नीरज तिवारी, अभिसेग साद, विमल लोवंसी एबं हमराह थाना स्टाप उपस्थित रहा हर्दा से अमजद मनसूरी की रिपोर्ट